तो गाइस स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी पीजी के जो कोर्सेस है उनके रिजल्ट के बारे में, यानी कि जो आपका एग्ज़ाम हुआ था उसके रिजल्ट के बारे में बात करने वाले हैं। एनटीए ने जो आपका स्कोर कार्ड है वो यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा, कई स्टूडेंट कहेंगे कि सर ये फाइनल रिजल्ट है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये अभी आपका स्कोर कार्ड आया, यानी कि आपका जो फाइनल जो स्कोर है वो आपका कितना बना है, ठीक है। जो आपका फोर का यहाँ पर पेपर होता है तो उसमें से आपके कितने यहाँ पे मार्क्स आए, लाइक आपका जो भी पेपर था, जितने भी मार्क्स का पेपर था उसके अकॉर्डिंग आप लोग देख सकते हो। तो जो आपका स्कोर कार्ड है वो एनटीए ने यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया है। तो आप लोग कैसे देखेंगे, ये नोटिस आप लोग देख सकते हो। अभी कुछ ही देर पहले का ये नोटिफिकेशन है जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पे अनाउंस करा गया है, यानी कि अपलोड करा गया है। यहाँ पे आप लोग ये लिंक देख सकते हो गाइज़, ये जो लिंक दिख रही है इस पर आपको टैप करना है, यानी कि क्लिक करना है, ठीक है। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। हालांकि आपकी सुविधा के लिए मैं टेलीग्राम चैनल पे भी इस पेज का लिंक डाल दूंगा या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से आप लोग क्लिक करके डायरेक्ट विजिट कर सकते हो। तो यहाँ पर जो है आपको अपना फॉर्म नंबर एंड आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो फिल करना है। आप लोग अच्छे से एक बार देख लीजिएगा। यहाँ पे पहले आपको ईयर फिल करना है, उसके बाद मंथ और उसके बाद डे। ओके, जैसे यहाँ पे दिया गया है उसी प्रकार से आप लोगों को फिल करना है, तभी जो है आपका यहाँ पे ये जो डैशबोर्ड है वो लॉगिन हो पाएगा। ओके, फॉर्म नंबर जो है आपको मिल जाएगा। अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसको फॉर्म नंबर नहीं मिलता है तो वो जो है ड्यू के ऑफिशियल पोर्टल पे विजिट करे और वहाँ पे जो है अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड फिल करके जो फॉर्म फिल करा था या फिर आपके पास प्रिंट आउट है फॉर्म का, तो वहाँ पर भी आपको जो है उस प्रिंट आउट में फॉर्म नंबर मिल जाएगा गाइज। ओके, तो गाइज़ यही था एनटीए की तरफ से एक अपडेट जो कि अभी अभी यहाँ पे सामने निकल के आया है। आप लोग देख सकते हो ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जो है इसके रिगार्डिंग आपको ये जो नोटिफिकेशन वगैरह देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए ये नोटिफिकेशन आपको दिख रहा है गाइस। पीजी के I mean PG का जो स्कोर कार्ड है वो आ गया है। अब जो है आपका यहाँ पे मेरिट लिस्ट बन के आएगा, जो दिल्ली यूनिवर्सिटी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर रिलीज़ होगा। यहाँ पर आपको अब जो है कुछ भी देखने को I think नहीं मिलेगा। अब जितना भी प्रोसेस है वो दिल्ली यूनिवर्सिटी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर मिलेगा, यानी कि जो फाइनल लिस्ट आएगी, जितने भी कैंडिडेट सिलेक्ट हो रहे हैं, किनके कितने मार्क्स बन रहे हैं, कितने I mean अभी आपको जो है अपने डैशबोर्ड में जाके कॉलेजेस वगैरह वो भी फिल करना होगा। बाकी जो प्रोसेस है वो खैर मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में बताता रहूँगा। अभी के लिए आप लोगों के लिए यही अपडेट था कि आपका जो स्कोर कार्ड है वो यहाँ पे रिलीज़ हो गया है। गाइज वीडियो थोड़ा लंबा बन गया है, इसके लिए I am so sorry. Okay, and thank you so much video देखने के लिए।